मंजिल में पहुंचा वो नहीं जो कभी निकला ही नहीं स्वागत करता हूँ आप सभी का मैं पुस्पंदर्दाफ सिंग फाउंडर एंड सी ओप सिविल गुरुजी आप सभी के लिए एक बार फिर से बेस्ट चांस फॉर सिविल इंजिनियर्स टू स्टार्ट करियर एस पर डिमांड एस पर इंडरस्ट्री इंडरस्ट्री डिमांड टॉपिक्स की जो जर्रत है भाईया वही पढ़ाओ फिर से वो साइन थीटा कॉस थीटा मत पढ़ने लग जाना जो कभी पढ़े थे और आज पता ही नहीं कहां यूज होने वाला है differential calculus, integration calculus हमने पढ़ा तो बहुत अच्छा था लेकिन आज on the time of life कहां यूज होने वाला है नहीं मालूम इसलिए वही समको आना चाहिए वही सिखना चाहिए जो direct industry में डिमांड हो practical training, theory पढ़पढ जग मुआ, engineer भया ना कोई धाई अक्षर corporate training course का पढ़ा जो engineer होए engineering में बहुत सारे पार्ट है, not only building, not only road, बहुत सारे division है एर पर अधार्टी एक अलग ही डिमांड है, railway अलग ही डिमांड है, पूरा tunnel के नाल बहुत ही एक अलग ही डिमांड है, अलग-अलग type के pattern है, उस type का pattern जिस पार्ट में आप जाना चाते हो, आपको air force में join करना है, तो आप aeronautical engineering नहीं करोगे, आप जाके air force pilot बनना सिखोगे, aeronautical engineer क्या हो गया, वो plane बना रहा है, जो plane बनाता है, वो plane उडाता नहीं है रे बाबा, इसलिए इयर force engineering और aeronautical engineering दोनों अलग-अलग है, तो उसी तरीके सा site difference उसी का चीसे से आप आगे बनना चाहते हो, the next one is job oriented skill, कि site preference में अब यह न सिखने हमको मिले कि जो हमको काम नहीं है, engineering में बहुत सिख लिए, आपने engineering में पूरा का पूरा building material test सिखा है, आपने पूरा construction process, structure designing, RCC designing और steel designing सिखा है, आपने water resource engineering सिखा है, transportation सिखा है, airport transportation सिखा है, environmental pollution control आपने सिखा है, construction management सिखा है, अरे बाबा इतना सारो सीख लिए हो लेकिन फिर भी सीखने की जरूत क्यों है, क्योंकि वहाँ पे जो आपने सिखा था, वो theoretical knowledge था, job oriented skill नहीं था, आपने किसी भी तरीके से engineering में structural design drawing पढ़ ही नहीं है, क्योंकि जो engineering drawing है, at the time of engineering जो college में, वो स्रीप और सिखाता है आपको, job oriented, structural designing, MEP drawing नहीं होता उसमें, तो ये सारे drawing को पढ़ना है ना on site, कब सिखेंगे ये, आज मौका है, देखते हैं सिखेंगे कैसे, and the last one corporate software, AutoCAD, StatPro, ETAB, Revit, 3ds Max, Google, SketchUp, ये सारे software न पैसा कवाएंगे, ये सीखना है, ये AutoCAD तो आ गया, लेकिन AutoCAD से पैसे कैसे बनाएं, submission drawing कैसे बनाएं, client को वास्तु के हिसाप से, कैसे उसको satisfy करवाएं वास्तु के हिसाप से, और साथ इसाथ पूरा का पूरा plumbing drawing, electrical drawing, structural drawing, किस तरीके से बनाए जाता है, ये आपको सीखना पड़ेगा, तभी तो आप जाके साइड में execute कराऊगे, नहीं तो बॉक्स बनाना सीखो, 8-10,000 रुपए तो लोग खर्चा करी देतें, इंजिनिंग में, और उस 8-10,000 रुपए AutoCAD में देने से अच्छा है, आपको वो 8-10,000 रुपए बचा के रखने चाहिए, आगे ले लगता है, इस टेरिंग दोनों कारी में होता है, बस difference किसका है, inbuilt engine का, नैनो में कम पार्ट लगे होते हैं, और Mercedes में भर भर के पार्ट लगे जाता है, ये आपको काम करना है, मैं आपको बताता हूं किस तरीके से एक pathway आपको इंटर्डूस कराता हूं, सबसे पहला pocket dictionary जिसक लिखना ज़र रही है, इस industry पे, उनके लिए मैं आपको guide कर रहा हूं, next pocket dictionary में क्या मिलेगा आपको बताता हूं, पूरा का पूरा site engineering का जो note समझ लिजे कि आप, आप site में खड़े हों तो आपको पूरा still के बारे में पता होना चाहिए, concrete के बारे में पता होना चाहिए, उस पूरा का पूरा, जीरो से planning से लेके 3D modeling तक आप Google SketchUp में सिखोगे, इसका rated 999 रूपए, फिर बता रहा हूं, देने की जरूरत नहीं है, आपको 999 रूपए, next है drawing checklist, कौन कौनशी drawing आपको लगती है, और उसके साथ सार, उसको site पे किस तरीके से check किया जाता है, check 1, check 2, check 3, check 4 चेक 5, check 6, क्या क्या सट्रिंग लगाना है, फुटिंग लगाना है, ठीक है, चेक कर लिए, यह सारा व्यवस्था आपको अभी आना चाहिए, आप career start कर चुके है, achieved level पे है, या career start करने वाले है, क्या planning कर रहे हैं अभी यह दिया pursuing है, तो भी यह आपको अभी check करना चाहिए जिसका rate है 299 रुपए, बता रहा हूँ ना, देनी की जरूत नहीं है आपको, next बात करते है, estimation notes, यह तो ultimate level का है, ऐसा book ना आज तक बना है, ना कभी बनेगा, चेतन सर्मा सर्व ने personally, खुद के महनस चे करीब करीब डेड़ साल लगा है इस estimation and planning notes को ब्राने के लिए, लेकिन फिर भी amount रखा है उन्होंने 599 रुपए, अरे भाई, इतने में तो एक बोतल नहीं आता है, यह book दे दे रहे हैं, तो एक बोतल पिने सच्छा है, बुग ले लो, लेकिन फिर मत आ रहा हूँ, देना नहीं है किसी को पैसा, estimation and planning notes, पूरा का पूरा आपके लिए specially available करा रहा ह Civil Guru जी, इस पूरे pocket का, इस चार course का जो cost है, that is almost 2246 रुपए, चकना लेते हैं, दारू का पैसा नहीं लेते हैं, चकने का पैसा लेते हैं, तो आपको चकने के पैसे में 199 रुपिस में चारो course, यह चारो course आपके लिए Civil Guru जी दे रहा है, इसलिए नहीं दे रहा है कि यह course दीखना है, not only this, इन सब के साथ आपको यह नहीं मिल रहा है, जो special offer Civil Guru जी आपको दे रहा है, वो यह है कि आपको first time ever in the history of Civil Guru जी, demo of corporate training course till 1st October only, 1 October तक ही आप demo ले सकते हो, daily will you get two videos of all the courses, Civil Guru जी का corporate training course आप जानते ही हो, आपको हर दिन हर course का दो-दो वीडियो मिलेगा, जैदी आप यह course में enroll करते हो, इस course की जो fees होती है, 2226 रुपए, लेकिन आपको pay करना कितना है, 1999 रुपए स्रिफ, उसमें यह course तो मिलेगा ही, यह course आप 2 साल तक यूज कर सकते हो, pocket dictionary, google sketchup, drawing and checklist and estimation, यह notes, यह downloadable notes है, यह downloadable checklist है, google इसका पूरे वीडियो, जैश्मेंट, reading materials है, और pocket dictionary downloadable है, आप download कर लोगे, अपने print out निकाल लोगे, या फिर अपने phone पे PDF अफलेबल होगे, जो भी इसके documents वो आप रख सकते हो, मैं तो request करूँ कि आप से print out निकाले ना, बहुत अच्छा होता है पढ़ने के लिए, असान आता है, लेकिन इसी के साथ साथ, आपको corporate training course, पूर रही है आपके लिए, कि जब भी हम car खरी दे जाते हैं, तो यह थोड़ी कि जाते हैं और table में पैसा देते हैं, यह car दे दे चलेंगे, नहीं, हम क्या करते हैं, पहले बोलते हैं, यह car की features बता, फिर उस car को जाते हैं, test drive करते हैं, करते हैं, हमारा survival nature है, इसी लिए maximum engineer अपना मंस्ते हैं, कि engineering करने के बाद job लग जाती, ऐसा नहीं होता यार, engineering is a education part आपको degree देता है, job आपके technical skill से लगता है, यह थी आपने engineering के time पे technical skill बढ़ा ली होती, तो आपको job लग चुकी होती, वो technical skill जो company में required है, freser कहा जाता है न आपको, freser किसे कहा जाता है, जैसे कि एक doctor है उसको बोलो जाके एक पंचर बनाए, तो पंचर बनाने में freser हो गया, लेकिन doctor की degree है उसके पास, क्यों freser हो गया पंचर बनाने में, क्योंकि पंचर बनाना उसको आता नहीं है, उसको operation करना बहुत अच्छे चाता है, हम क्या हो नहीं होता, उसी तरीके से engineering में जो सीखा ज चेक करते हैं कौन-कौन से features है हमारे फोन पे उस features को check करने के बाद ही हम अपना phone purchase करते है That's called demo इसी demo के साथ आपको पूरा का पूरा update किया रहा है इस courses के साथ कि कौन-कौन से part आप पढ़ेंगे, किस तरीके से पढ़ सकते हैं तो मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले आप जो description पे application का link दिया वो link download कर लिजिए और साथ ही साथ उसमें जो corporate training course का image बताता हूँ मैं corporate training course में कैसा image है उस course को corporate training course में गान्दी जी भी available है क्योंकि 2 October आने वाला है और 2 October में गांदी जी आपके साथ आएंगे तो गांदी जी ऐसी सिख जाओगे आपको कोर्स खरिदना ही नहीं पड़ेगा लेकिन फिर भी यह आपको अच्छा लगता है तो जरूर जाके कोर्स खरिदना और अभी जोइन करो अब इस कोर्स में क्या क्या है यह मैं आपको बता देता हूँ what skill you will get here सबसे पहला estimation कि जीवन में बचपन से लेके आज तक में estimate करते आ रहे हैं बस उसको technically language में बात कर लिया है कि ममी हर महिने पूरा का पूरा रासन का estimate बनांगे देती है कि जाओ इतना समान ले आओ वो previous record से ना कि previous experience से उसी तरीके से आपको यह अपने एक बार estimation सीख लिय तो आप किसी भी बिलिंग का हर एक प्रोजेक्ट का एस्टिमेशन मनाने में सक्सम हो जाओगे उस लेवल पे बैंक से लोड मिल जाएगा आपको जिस तरह से वैल लूइट एक पूरा एस्टिमेशन बनाता है प्रोजेक्ट स्टडी पूरा कॉंटिटी मैट्रील के साथ और rate analysis के साथ, जो multiply करके amount निकलता है, जिसको बोलते है, bill of quantity, उस level पे आप यहाँ बराना सिख जाओगे, next है, condiservant rate analysis, चाहे government project हो, चाहे private project हो, labor से तो काम करवाने ही पड़ता है, labor को rate किस तरीकत final होता है, एक kg बानने के लिए इस चिल का पांच रुपर दिया जाता है, क्यों दिया जाता है, उसका पुरा rate analysis यहाँ पे मिलेगा, suttering का, concreting का, brick work का, plaster का, tiling का, painting का, हर एक पार्ट यहाँ पे design किया गया है, especially आप लोगों के लिए, next step billing work, चाहे फिर से बताऊंगा, प्राइट में हो चाहे, खुद का ही काम करवा रहे हो, बिल तो बनाने ही पड़ेगा, कैसे बनाएंगे, वो पुरा पार्ट आप यहाँ पे सिखोगे, सिर्फ billing पे यह नहीं, आगे बता दो, और क्या आगे आप सिखने वाले हो, बार बैंडिंग सेट्डूल, पुरा स्टिल, बारा मिंटर का लोहा है, कितने में काटेंगे, कैसे काटेंगे, आप सोचों मेरे पास यह पूरी बोडी है, अंदर में रैंफोर्समेंट लगे हैं, जिसको हम हड़ी कहते हैं, अब आपके पास एक बड़ा सा बारा मिंटर बड़ी आ गया और बोला भी आप काट के आदमी बना दो, हमको पता ही नहीं कैसे काटना है, तो इसलिए बार बैंडिंग सेट्डूल सिखना बहुत जोरी हो कि स्टिल तो आपको मिलेगा कैसे में करना है, यह आपके लिए इंपोर्टेंट है क्योंकि वेस्टेज नाट प तो एक ही ऑप्शन है कि सिविल की बात गुरुजी के साथ, दोस्तो जीवन पर यदि आपको सिविल की बात करनी है, तो एक ही प्रस्टनाल्टी है, that is Mr. गुरुजी, first time combined training, practical and software के साथ, पिछले दो सालों से हमने लगबग 700 इंजिनियर को offline में training दे दिया है, और लगबग 18 14,000 इंजिनियर से जादा हमने online में training दे दिया है, इस corporate training course को पिछले 6 महीनों पे, तो आपके लिए अभी मौगा है, या तो उनके साथ compete करो जो well trained है, या फिर आप भी उस competition पे आगे निकलो जिए आपको training लेना है, तो, आगे बात करता हूँ किस तरीके से आप चीजों को स चिखने के लिए और वो भी स्रीप और श्रीप, आज, कल, परसो, नरसो, उसके बाद वाला एक और अरसो, कि एक तारीक तक आपको मिलेगा ये corporate training course का demo, जिसमें आप 27,000 रुपे बचा सकते हो, अब ये बचाना क्यों है, ये मैं आपको बताता हूँ, 37,000 रुपीस, कि बच अपना पैसा फिस डिड़क करते ही नहीं है, 36,000 रुपे का कोर्स फिस है, 36,000 रुपे ये आपको पे करना होता है, corporate training course में आके, जिसका 45% कोर्स के डुरेशन में पे करते हो, 55% जॉब लगने के बाद पे करते हो, लेकिन अब online में एक offline का रोल ही नहीं है, क्योंकि आने वा एक परसंड की भी गलती की है, आगे बात करता हूँ में डिटेल पे, ये स्रिप और स्रिप दो अक्टूबर के लिए ही वैल्यू वैल्यूबल है, ये पूरे कोर्स जो आपका डेमो कोर्स है, ये एक अक्टूबर तक चलेगा, एक अक्टूबर के रात के 12 बज़ ये डेमो कोर्स आप किस तरीके से ले सकते हैं, और काल करने की जडित भी ने, आप ये जो फोटो दीग रहा है कांदी जी का application पे, ये 199 में आप किस को पर्चेश कर सकते हैं, corporate training course कैसे लेना है आप जैसे इस course को process करेंगे आपको आपको सारा देटा मिल जाएगा ये तो बात हुआ demo class का लेकिन demo के बाद आप corporate training course को खरीदो के कैसे तो खरीदने के लिए जो हाँ पैसा बचाए हो ना आप अपने का autocad और software का market में invest किये बिना वो पैसे आपको invest करना है अपने उपर यदि आपको आगे बढ़ना है तो ये corporate training course दो साल तक valid होता है यार दो साल तक आप पूरे courses को access कर सकते हो जोगी corporate training course आप लोगों के लिए उ उस level पर knowledge प्रोइड करने के लिए कि एक engineer इस पूरे universe में आगे बढ़ सके course में ही आपको notification में आपको coupon code जाएगा उस coupon code को लगा कि आप corporate training course को 27,000 रुपए save कर सकते हैं 27 रुपए का in future laptop ले लिजेगा लेकिन आपको इस laptop नहीं दिये तो भी कोई दिक्कत नहीं आप इस course को असानी से अभी access कर लीजिए पूरा practical knowledge सीख लीजिए जैसी job लगता है आपकी salary आती है तो salary से laptop खरीद लेना यार 27,000 रुपए हो तो बचाई हो साथी साथ जल्दी job लगेगी जितना जल्दी आप training लोगे ये training में 110% क्यों कहता हूँ job का civil कुरूची नहीं लगाता आप ख पर एक ही job में जाके गुरुजी लगा देगा तो हम वहां से job कर लेंगे आप यह पूरा course content है उस course content को एक copy में लिखी है अपने nearest किसी construction project में जाए और यदि उस construction project का project manager कहा दे यदि तु यह सारा चीज़ सीख लेता है और ते को जॉब मिल जागा तो definitely मैं कहता हूँ आपक सके कि वो किस तरह के से रेट करके आपको दे रहे हैं ताकि हम भी उन उस cost में आपको चीज़ प्रोवाइड कर सके तैंक यू सो मच मिलते हैं अगले वीडियो पुशी जो सरी जुन के साथ नीचे डिसक्रिशन में contact number है तुरंट कॉल लगे एक आंसलर के पास और पता कीज से आपको ये सारे courses मिल जाएंगे